स्वागत है आपका आपके चैनल Rajasthan Exam Mantra के अंदर। और आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा भारत के अंदर आर्थिक नियोजन। भारत के अंदर आर्थिक नियोजन कब शुरू हुआ, किसने शुरू किया, किस प्रकार जो है वो भारत के लिए आर्थिक नियोजन फायदेमंद हुआ, या किस तरीके से भारत के अंदर आर्थिक नियोजन जो है वो शुरू हुआ और क्या आवश्यकता है हमें आर्थिक नियोजन की, इन सब बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। इसके अलावा आज हम चर्चा करेंगे कि भारत की जो अब तक जितनी भी पंचवर्षीय योजना हुई है उन सभी पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में। तो चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो शुरू करूं इससे पहले आपसे यह निवेदन रहेगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले जाइए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब बटन के आगे जो बेल का आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो का जो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। बात करते हैं आर्थिक नियोजन की, Economic प्लान की। तो प्लानिंग क्या है इसके बारे में सबसे पहले चर्चा कर लेते हैं कि प्लानिंग जो शब्द है वो क्या है। प्लानिंग का जो अर्थ होता है वो होता है नियोजन या पहले योजना बनाना, योजना भी कह सकते हैं या नियोजन भी इसको कह सकते हैं। देखिए इसको हम छोटे रूप में समझने की कोशिश करते हैं, अपने परिवार से समझने की कोशिश करते हैं। देखिए हर परिवार के अंदर जो है वो एक बजट निश्चित होता है कि ये बजट जो है वो उसके मंथली जो है इनकम का होता है और उसको जो है वो उस महीने में या अपनी इनकम के अनुसार कितना इन्वेस्टमेंट करना उसका वो पहले प्लान बनाता है। जैसे एक तारीख को तनख्वाह आती है किसी भी गवर्नमेंट सर्वेंट की तो वो उसका एक प्लान डिसाइड कर लेता है कि इस महीने मेरे को इतना रुपए का राशन लाना है, इतना रुपए जो है सेविंग के अंदर करनी है, इतना रुपए जो है बच्चों की जो ट्यूशन फीस वगैरह उस पर इन्वेस्टमेंट करना है। तो ये सारी प्लानिंग वो कर लेता है। उस प्लानिंग को, लक्ष्य को प्राप्त वो प्लानिंग क्यों करता है? ताकि वो अपने पूरे महीने को अच्छी तरह से मैनेज कर सके और सबको जो है आराम से रख सके। तो इसीलिए जो है वो प्लान जो है वो किया जाता है ताकि हम अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर सके। इसके वो एक और उदाहरण से भी हम समझ सकते हैं कि जैसे ही संगणक के लिए नोटिफिकेशन जारी हुआ और आपने जैसे ही नोटिफिकेशन पढ़ा तो आपके दिमाग में भी एक प्लान बना कि मेरे को जो है इसके सिलेबस के अंदर ये टॉपिक है और इनका जो है मेरे को इस प्रकार जो है अध्ययन करना है ताकि मैं अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकूं। तो प्लान क्या होता है? लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए बनाई गई योजना ही क्या होता है? प्लान होता है। तो देखिए भारत के अंदर जो प्लानिंग की या नियोजन की शुरुआत किस प्रकार हुई उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। आइए शुरुआत करते हैं। प्लानिंग होता है क्या, इसका अर्थ होता है नियोजन। तो देखिए सबसे पहले विश्व के अंदर किस देश ने जो है वो प्लानिंग को या नियोजन को अपनाया? तो नियोजन को सबसे पहले विश्व के अंदर किसने अपनाया? तो देखिए सोवियत संघ रूस ने।
सोवियत संघ, रूस विश्व का पहला देश था जिसने जो है वो Economic प्लानिंग को जो है वो अपनाया। अब चर्चा करते हैं भारत के संदर्भ में, ये हो गया विश्व के संदर्भ में कि विश्व में सबसे पहले जो है वो योजना को किसने अपनाया। तो अब चलते हैं भारत के संदर्भ में, इंडिया के संदर्भ में देखें तो इंडिया के अंदर देखें प्लानिंग को अगर विधिवत तरीके से देखें तो 1950 के अंदर जो है वो 15 मार्च 1950 को योजना आयोग की स्थापना की गई और 1951 से जो है विधिवत रूप से जो है पंचवर्षीय योजना जो है वो बननी प्रारंभ हो गई। लेकिन अगर जाए हम इसकी हिस्ट्री के अंदर, इसके इतिहास के अंदर अगर हम जाते हैं तो भारत जब अंग्रेजों के गुलाम था तब से ही जो है वो इसके बारे में चर्चा होनी शुरू हो गई थी। योजना आयोग के बारे में मान लीजिए या नियोजन के बारे में चर्चा जो है वो काफी पहले से ही शुरू हो गई थी। तो देखते हैं कि कब से भारत के अंदर जो है वो प्लानिंग के बारे में चर्चा हुई। इस प्लानिंग के क्रम के अंदर सबसे पहला जो हुआ वो 1934 के अंदर एक बुक आई, क्या नाम था उसका? Planned economy for India. ये book I planned economy for India. सबसे पहले भारत के अगर क्रम में देखते हैं तो सबसे पहले 1934 के अंदर एक book I planned economy for India, और इस पुस्तक को किसने लिखा था? इसको लिखा था सर एम विश्वेश्वरैया ने। सर एम विश्वेश्वरैया ने इसको जो है वो इस पुस्तक को लिखा और इस पुस्तक के अंदर ये बताया गया कि जो है वो Economic को इस प्रकार जो है नियोजित करके हम अपने देश को जो है वो विकसित कर सकते हैं। देखिए, जब अंग्रेज जो भारत के अंदर पूरी व्यवस्था को जो तितर बितर कर गए थे और भारतीय जो है अब सोचने लगे थे कि हम अपने देश को जो है किस प्रकार वापस जो है वो विकास की राहों में विकास के राह के में आगे बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहले इस क्रम के अंदर जो पहला प्रयास हुआ वो 1934 में बुक आई है जिसका नाम था प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया, और इस पुस्तक के जो लेखक थे सर एम विश्वेश्वरैया थे। चलिए आगे चलते हैं। दूसरा प्रयास जो किया गया वो 1938 के अंदर किया गया। 1938 के अंदर देखिए क्या हुआ, 1938 के अंदर क्या हुआ इसके बारे में चर्चा करते हैं। 1938 के अंदर देखिए क्या हुआ। 1938 के अंदर देखिए राष्ट्रीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन जो क्या कहा था, हरिपुरा, हरिपुरा अधिवेशन जो था राष्ट्रीय कांग्रेस का, हरिपुरा अधिवेशन में एक नियोजन समिति का गठन किया गया। क्या किया गया 1938 के अंदर? देखिए 1938 के अंदर राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन हरिपुरा के अंदर एक नियोजन समिति का गठन किया गया और उसका जो अध्यक्ष बनाया गया वो किसे बनाया गया? इसका अध्यक्ष बनाया गया पंडित जवाहरलाल नेहरू को। 1938 के अंदर क्या किया? 1938 के अंदर राष्ट्रीय कांग्रेस का हरिपुरा अधिवेशन हुआ और अधिवेशन के अंदर नियोजन समिति का गठन किया गया। नियोजन समिति का जो अध्यक्ष है वो पंडित जवाहरलाल नेहरू को बनाया गया। और नेहरू जी ने क्या किया कि एक समिति बना दी कि अब जो है हम भी इसके अंदर जो है वो कार्य करना चाहते हैं और अपने देश को जो आगे ले जाना चाहते हैं। तो उन्होंने क्या किया, इस समिति का गठन करके छोड़ दिया ताकि अपना कार्य कर सके। चलिए आगे चर्चा कर लेते हैं। 1938 के बाद क्या हुआ देखिए, 1944 के अंदर, 1944 के अंदर क्या हुआ इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। 1944 जो है वो प्लानिंग या नियोजन के लिए जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण था। 1944 जो था वो प्लानिंग या नियोजन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण समय था। उस समय क्या हुआ देखिए, इस समय जो ऐसे तो बहुत सारे जो है वो मत आए भारत के अंदर जो है प्लानिंग को अपनाने के लिए, लेकिन इसमें से जो महत्वपूर्ण मत थे उनमें से एक तो क्या था, इसमें एक नंबर क्या था कि मुंबई के अंदर भारत के जो बड़े उद्योगपति थे, बड़े उद्योगपतियों द्वारा क्या किया गया, बड़े उद्योगपतियों के द्वारा a plan for economic development of India, a plan for economic development of India का गठन किया गया, जिसे क्या कहा गया, इसे कहा गया, एक प्लान बनाया उन्होंने कि भारत की जो Economic जो प्लानिंग है इसको किस प्रकार करें ताकि भारत जो है वो डेवलपमेंट हो सके। तो इसे, इस प्लान को जो है वो क्या कहा गया, मोस्ट यही है बॉम्बे प्लान या फिर टाटा बिरला प्लान। क्या किया गया, मुंबई के अंदर बड़े उद्योगपतियों द्वारा एक प्लान दिया गया, प्लान जो देश के सामने प्रस्तुत किया गया और उस प्लान का नाम रखा गया बॉम्बे प्लान या टाटा बिरला प्लान। अब इसको टाटा बिरला क्यों कहा गया, देखिए, क्योंकि जो उद्योगपति थे वो टाटा बिरला थे तो इसको जो है टाटा बिरला प्लान भी कहा गया और जो बॉम्बे प्लान भी कहा गया। तो ये सबसे जो है मोस्ट ये क्वेश्चन आता रहता है कि टाटा बिरला प्लान जो है कब आया 1944 के अंदर, या फिर बॉम्बे प्लान जो है वो कब आया 1944 के अंदर जो है उसको रखा गया। इसका जो अध्यक्ष बनाया वो बनाया अर्देसर दलाल को, अर्देसर दलाल को इसका जो है वो अध्यक्ष बना दिया गया। अध्यक्ष किसका? इसका। तो क्या किया गया 1944 में मुंबई में बड़े उद्योगपति द्वारा एक बॉम्बे प्लान या टाटा बिरला प्लान जो पेश किया गया और उसका अध्यक्ष बना दिया गया अर्देसर दलाल को। और इसी को बाद में जो है अंग्रेजों ने क्या किया, इस समिति का, नियोजन समिति का भी जो है वो अध्यक्ष बनाया 1944 के अंदर ही जो अर्देसर दयाल को जो है वो इसके बाद जो है वो नियोजन समिति का भी अध्यक्ष बना दिया गया। इसके अलावा इस 1944 के अंदर एक और बड़ी चीज हुई, वो क्या चीज थी देखिए, मन्ना नारायण अग्रवाल जो थे वो गांधी जी से काफी प्रभावित थे। मन्ना नारायण अग्रवाल जो थे वो गांधी जी से उस टाइम काफी प्रभावित थे, गांधी जी की आर्थिक नीतियों से, गांधी जी की आर्थिक जो नीति थी उससे काफी प्रभावित थे। तो उन्होंने क्या किया, एक देश के सामने एक और जो है वो प्लान प्रस्तुत किया और उसका नाम लिखा उन्होंने गांधीवादी नियोजन, गांधीवादी नियोजन, गांधीवादी नियोजन या गांधीवादी प्लान। क्या किया देखिए 1944 के अंदर गांधीवादी योजना कह सकते हैं आप इसको, या गांधीवादी नियोजन भी कह सकते हैं। तो गांधीवादी योजना क्या किया देखिए 1944 के अंदर पहली घटना आपको होगी टाटा बिरला प्लान या फिर बॉम्बे प्लान। दूसरी क्या हुई कि गांधी जी से प्रभावित होकर मन्ना नारायण अग्रवाल ने एक ही योजना जो बनाई वो थी गांधीवादी योजना, और ये भी 1944 के अंदर। तो 1944 के अंदर दो महत्वपूर्ण बड़ी घटना घटी, एक तो मन्ना नारायण अग्रवाल ने गांधीवादी योजना रखी गांधी जी से प्रभावित होकर, और दूसरी मुंबई प्लान या टाटा बिरला प्लान। अब देखिए 1944 के बाद चलते हैं 1945 के अंदर। 1945 के अंदर क्या हुआ देखिए, जो 1945 के अंदर ये हुआ कि जो श्रमिक नेता थे, किसानों के नेता थे, मजदूरों के नेता थे, कौन थे किसानों और मजदूरों के नेता? M N Roy. M N Roy ने भी क्या किया, एक प्लान दिया भारत को, और वो प्लान कौन था, कौन सा प्लान था? एम एन रॉय, क्योंकि ये श्रमिक नेता थे, आम जनता धरातल से जुड़े हुए थे, आम लोगों से जुड़े हुए थे, तो इन्होंने एक प्लान दिया जन योजना का, जन योजना। क्या दिया? जन योजना, जिसे इंग्लिश में कहा गया प्लान, पीपुल्स प्लान। तो देखिए 1945 में एम.एन. रॉय ने जन योजना बनाई क्योंकि एक श्रमिक नेता थे और उन्होंने उसका नाम रखा पीपुल्स प्लान, यानी पीपुल्स का अर्थ होता है जन और योजना का प्लान का अर्थ होता है योजना। तो जन योजना का जो है वो कॉन्सेप्ट किसने दिया, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जन योजना का जो कॉन्सेप्ट है वो किसने दिया, तो एम.एन. रॉय ने दिया, 1945 के अंदर दिया। अब चलते हैं आगे, 1945 के बाद देखिए 1946 के अंदर क्या हुआ, तो केसी नियोगी ने क्या किया, नियोजन सलाहकार समिति का गठन किया। केसी नियोगी ने जो है वो एक नियोजन सलाहकार समिति का गठन किया। तो केसी नियोगी ने 1946 में नियोजन सलाहकार समिति का गठन किया जो कि इसके लिए सलाह देगी। ये हो गई 1946 तक। इसके बाद देखिए 1950 के अंदर जो है जयप्रकाश जो इस समय जो है वो काफी प्रभावशाली थे, जयप्रकाश का ये दौर था। तो जयप्रकाश ने जो है एक और जो है वो कॉन्सेप्ट हमें दिया। वो कॉन्सेप्ट कौन सा था, देखिए जयप्रकाश ने दिया था, और ये दिया था सर्वोदय योजना। 1950 के अंदर जयप्रकाश ने दी सर्वोदय योजना भारत को, और 1950 के अंदर ही जो है वो 15 मार्च 1950 को जो है वो विधिवत रूप से योजना आयोग का जो है वो गठन कर दिया गया। योजना आयोग का गठन कर दिया गया। 15 मार्च 1950 को योजना आयोग का गठन कर दिया गया। इसके अलावा 15 मार्च 1950 को तो योजना आयोग का गठन कर दिया गया, और 1950 के अंदर एक और दिया था जयप्रकाश ने सर्वोदय योजना दिया। और देखिए ये योजना आयोग जो है वो 2015 2014 तक जो है इसने इसी नाम से अपना कार्य किया योजना आयोग से। और 1 जनवरी 2015 को जो है पीएम मोदी ने जो इसका नाम रख दिया गया नीति आयोग। नीति आयोग 1 जनवरी 2015 के बाद इसका नाम रख दिया गया नीति आयोग। उससे पहले योजना आयोग था। 15 मार्च 1950 को विधिवत रूप से इसको स्थापित किया गया।
1951 से इसने अपना कार्य शुरू कर दिया। तो एक बार फिर से प्रकाश डाल लेते हैं। प्लानिंग नियोजन जो है वो सबसे पहले सोवियत संघ रूस में इसको अपनाया। इसके बाद 1934 के अंदर economic plan economy for India book लिखी सर एम विश्वेश्वरैया ने। इसके बाद 1938 के अंदर राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन हरिपुरा के अंदर नियोजन समिति का गठन किया और अध्यक्ष बने पंडित जवाहरलाल नेहरू। ये हरिपुरा तो क्वेश्चन आ सकता है, हरिपुरा अधिवेशन में किस समिति का गठन किया गया? नियोजन समिति का गठन किया गया। किसके द्वारा? पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। 1944 की बात करते हैं तो इसके अंदर बड़े उद्योगपतियों ने मिलकर जो है बॉम्बे प्लान या टाटा बिरला प्लान बनाया। अध्यक्ष बने अर्देशिर दलाल और इन्हीं को बाद में अंग्रेजों ने जो है वो नियोजन समिति का भी अध्यक्ष बना दिया। इसके बाद बात करते हैं दूसरी जो मन्ना नारायण अग्रवाल थे, उन्होंने गांधी जी से प्रभावित होकर गांधीवादी योजना का कॉन्सेप्ट रखा। इसके बाद 1945 में एम एन रॉय ने जन योजना, जो कि श्रमिक नेता थे, जन योजना का प्लान दिया। उसके बाद 1946 में केसी नियोगी ने नियोजन सलाहकार समिति का गठन किया। इसके बाद 1950 के अंदर जयप्रकाश ने सूर्योदय योजना का कॉन्सेप्ट दिया और 15 मार्च 1950 को विधिवत रूप से योजना का गठन हुआ और 1 जनवरी 2015 को जो है योजना आयोग को नीति आयोग में परिवर्तित कर दिया गया। तो ये हो गया योजना आयोग की छोटी सी हिस्ट्री। अब चलिए शुरुआत करते हैं प्रथम पंचवर्षीय योजना से, जो 1951 से शुरू हुई। दोस्तों अब तक हमने देख लिया कि योजना आयोग जो है भारत में किस प्रकार जो है वो योजना आयोग का गठन हुआ। अब चलिए देखते हैं कि योजना आयोग जो है वो उस या नियोजन आयोग जो है वो उसके अंदर जो है वो उसका ढांचा क्या है, उसके अंदर कौन कौन होते हैं। इससे मैंने ये तो आपको बता ही दिया कि इसका जो अध्यक्ष होता है वो प्रधानमंत्री होता है, तो ठीक है। तो प्रथम योजना आयोग के जब ये योजना आयोग का गठन किया गया था तब 15 मार्च 1950 के अंदर किया गया और इसकी जो स्थापना है वो नियोगी समिति की सिफारिश से की गई थी। तो प्रश्न आ सकता है कि योजना या नियोजन आयोग या योजना आयोग की स्थापना किस समिति की सिफारिश पे की गई थी? तो नियोगी समिति की सिफारिश पे ये की गई थी। इसका कार्यकाल जो होता है वो अनिश्चित होता है, अनिश्चित कार्यकाल होता है इसका, और सदस्य भी जो है इसके अनिश्चित ही होते हैं। अब इसका कार्य क्या होता है? देखिए, योजना आयोग का या नियोजन आयोग का जो कार्य होता है वो होता है सलाह देना, परामर्श देना, और यह एक गैर संवैधानिक संगठन है। अब ये क्वेश्चन आपका मोस्ट बनता है कि योजना आयोग जो है वो संगठन है संवैधानिक गैर संवैधानिक, तो गैर संवैधानिक संगठन है और ये केवल सलाह देता है, परामर्शदात्री एक संस्था है। इसका अध्यक्ष पीएम होता है। तो 1950 के अंदर जो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत के पीएम थे और उस टाइम जो है प्रथम योजना आयोग का जो प्रथम उपाध्यक्ष था, प्रथम अध्यक्ष हो गया पंडित जवाहरलाल नेहरू, प्रथम उपाध्यक्ष हो गया गुलजारी लाल नंदा। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। देखिए, क्योंकि प्रथम जो है वो महत्वपूर्ण होता है इसलिए प्रथम पूछा जा सकता है। तो प्रथम नियोजन आयोग का प्रथम अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू, प्रथम उपाध्यक्ष गुलजारी लाल नंदा। तो ये दो क्वेश्चन जो है मोस्ट बन जाते हैं। इसके अलावा इसके अंदर जो 3 पूर्णकाल सदस्य होते हैं और 3 जो अंशकालीन सदस्य होते हैं। 3 पूर्णकालीन सदस्य होते हैं और 3 ही जो अंशकालीन सदस्य इसके अंदर होते हैं। अगला है कि इसके अंदर जो वित्त मंत्री, रक्षा मंत्री, गृह मंत्री ये पदेन सदस्य होते हैं। वित्त मंत्री, रक्षा मंत्री और गृह मंत्री जो है पदेन सदस्य होते हैं। वर्तमान में 1 जनवरी 2015 से योजना आयोग को हटाकर जो है नीति आयोग बना दिया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका जो है वो योजना आयोग से हटाकर नीति आयोग इसको जो है वो बना दिया गया है। तो ये भी मोस्ट क्वेश्चन है कि नीति आयोग जो कब बना, 1 जनवरी 2015 को। और नेक्स्ट जो इसके अंदर आता है वो है कि राष्ट्रीय विकास परिषद। अब देखिए ये जो नियोगी समिति थी, नियोगी समिति की सिफारिश से ही नियोजन आयोग का गठन हुआ और नियोगी समिति की सिफारिश से ही जो है एक और आयोग का गठन हुआ, वो है एनडीसी। एनडीसी जो है भारतीय राष्ट्रीय विकास परिषद है। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किस समिति की सिफारिश से हुआ? तो नियोगी समिति की सिफारिश से जो है इसका गठन हुआ था 6 अगस्त 1952 के अंदर। तो ये हो गया नियोजन आयोग का ढांचा। ठीक है, अब चलिए आगे चलते हैं और चर्चा करते हैं। थोड़ा अक्षर छोटा है, आशा करता हूं आपको दिखाई दे रहा होगा। हम कुछ योजनाओं के जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण डाटा पर एक नजर डाल लेते हैं जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं प्रथम पंचवर्षीय योजना। प्रथम पंचवर्षीय योजना के अंदर देखिए क्या था। ये योजना थी 1 अप्रैल 1951 से शुरू हुई और 31 मार्च 1956 तक ये चली। तो वैसे तो आपको पता है पंचवर्षीय योजना तो होती है 5 वर्ष की होती है। तो 1 अप्रैल 1951 से लेकर 31 मार्च 1956 तक इसका जो मॉडल था, ये मॉडल का एक मोस्ट क्वेश्चन होता है कि कौन सी योजना किस मॉडल पर आधारित थी। तो प्रथम पंचवर्षीय योजना थी वो डोमर समृद्धि मॉडल पर आधारित थी। तो ये क्वेश्चन आपका जो है मोस्ट बन जाता है इसके अंदर कि प्रथम पंचवर्षीय योजना जो थी वो किस मॉडल पर आधारित थी, तो ये थी डोमर समृद्धि मॉडल पर। और इसके अंदर क्या था, कृषि और सिंचाई पर जो है प्रथम पंचवर्षीय योजना पे विशेष ध्यान दिया गया। तो प्रथम पंचवर्षीय योजना में किस पर विशेष ध्यान दिया गया, कृषि और सिंचाई पर। अब इसके अंदर और कुछ कार्यक्रम हुए। 1952 के अंदर सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत की गई और 1953 के अंदर राष्ट्रीय प्रसार सेवा की भी स्थापना की गई। इसके अलावा इस प्रथम पंचवर्षीय योजना के अंदर भाखड़ा नांगल योजना, दामोदर घाटी योजना और हीराकुंड योजना, ये जो है वो योजनाओं का भी शुभारंभ किया गया था। तो भाखड़ा नांगल, दामोदर घाटी और हीराकुंड योजना जो है प्रथम पंचवर्षीय योजना के अंदर इसका जो शुभारंभ किया गया था। इसकी जो विकास दर रखी गई थी वो 2.1 रखी गई थी, जो कि प्राप्त हुई 3.7। तो प्रथम पंचवर्षीय योजना के अंदर विकास दर जो है वो जितना लक्ष्य रखा गया था उससे ज्यादा हमें प्राप्त हुई। चलिए दूसरी पंचवर्षीय योजना के बारे में चर्चा करते हैं। 1 अप्रैल 1956 से 31 मार्च 1961 तक दूसरी पंचवर्षीय योजना रही और इसका जो मॉडल था वो पीसी महानोलोबिस मॉडल था। द्वितीय पंचवर्षीय योजना का जो मॉडल था पीसी महानोलोबिस महालनोबिस मॉडल था और इसमें जो है वो उद्योग और उद्योगों के विकास पर जो है वो विशेष ध्यान दिया गया। 2 अक्टूबर 1956 के अंदर जो है वो एक महत्वपूर्ण कार्य किया गया इस योजना के अंदर, जो कि मोस्ट साबित हो सकता है परीक्षा के लिहाज से। पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत की गई। तो क्वेश्चन आ सकता है कि पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना के अंदर की गई? तो सेकंड पंचवर्षीय योजना के अंदर की गई। 2 अक्टूबर 1956 को राजस्थान के नागौर से इसकी जो है शुरुआत की गई। इसके अलावा और 3 काम किए गए थे इसके अंदर। ये 3 काम ये थे कि इस्पात संयंत्र जो है उनकी स्थापना की गई थी। प्रथम इस्पात संयंत्र जो था वो राउरकेला उड़ीसा जर्मनी के सहयोग से स्थापित किया गया। दूसरा भिलाई छत्तीसगढ़ के अंदर सोवियत संघ के सहायता से स्थापित किया गया और तीसरा दुर्गापुरा पश्चिम बंगाल में ब्रिटेन की सहायता से इसको जो शुरू किया गया। इसके अलावा जो अखिल भारतीय खाद्य एवं ग्रामीण बोर्ड की स्थापना भी की गई और परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना भी द्वितीय पंचवर्षीय योजना के अंदर ही की गई। इसकी जो विकास दर थी वो रखी गई थी 4.5 और प्राप्त हुई थी 4.2%। चलिए आगे बात कर लेते हैं। तीसरी पंचवर्षीय योजना के बारे में चर्चा करते हैं। यह 1 अप्रैल 1961 से 31 मार्च 1966 तक रही और इसका जो मॉडल था वो था सुखमय चक्रवर्ती मॉडल पर आधारित थी। और इसकी एक थीम लाइन थी। थीम लाइन क्या थी, ये मोस्ट क्वेश्चन बनता है। थीम लाइन इसकी जो थी वो ये थी आत्मनिर्भर एवं स्वतः स्फूर्तिमान। और विशेष ध्यान दिया गया था इसमें कृषि और उद्योग धंधों पर। रुपए को अवमूल्यित किया गया, तो किस पंचवर्षीय योजना में रुपए को अवमूल्यित किया गया था? तृतीय पंचवर्षीय योजना में या थर्ड पंचवर्षीय योजना में जो रुपए को अवमूल्यित किया गया था। इसके अंदर जो 1961 के अंदर बोकारो के अंदर iron and steel industry Jharkhand में स्थापित की गई थी। झारखंड बोकारो के अंदर जो Bokaro iron and steel industry की स्थापना की गई 1961 के अंदर। दूसरी इसके अंदर यह किया गया कि 1964 के अंदर जो unit trust of India UTI की स्थापना की गई। इसी के अंदर 1964 में industrial development bank of India IDBI की स्थापना की गई और 1965 में FCI की स्थापना की गई। तो ये मोस्ट क्वेश्चन बनता है कि FCI की स्थापना कब की गई थी 1965 में और किस पंचवर्षीय योजना में की गई? तो तीसरी पंचवर्षीय योजना में की गई। भारतीय खाद्य निगम की स्थापना, कृषि कीमत आयोग API की स्थापना भी जो है वो इसी पंचवर्षीय योजना के अंदर की गई। इसके अलावा एक इसके अंदर मोस्ट बात यह है कि ये जो है वो सबसे असफल योजना रही। विकास दर रखी गई थी 5.6 और प्राप्त हुई 2.8 ही। तो ये सबसे असफल योजना रही। सबसे असफल योजना कौन सी रही? तो थर्ड योजना जो थी, थर्ड पंचवर्षीय योजना थी, सबसे असफल योजना रही। और इसके असफल होने का जो प्रमुख कारण थे वो थे युद्ध। तो पहला युद्ध हुआ था 1962 के अंदर भारत और चीन के बीच। दूसरा युद्ध हुआ था 1965 के अंदर भारत और पाकिस्तान के बीच और एक जो है इसके अंदर अकाल पड़ गया 65 के बाद। तो आपको याद होगा 65 का अकाल या छप्पन अकाल इसे कहते हैं। तो 65 के अंदर यह अकाल पड़ा जो काफी भीषण अकाल था। दो इसके अंदर युद्ध हो गए, तो भारत चीन का युद्ध 1962 में और भारत पाकिस्तान का युद्ध 1965 में, जिसके कारण जो है ये योजना सफलता प्राप्त नहीं कर सकी और सबसे असफल योजना ये साबित हुई। अब बात करते हैं कुछ वार्षिक योजना। देखिए युद्ध और अकाल के कारण जो है वो भारत की स्थिति बहुत ही बिगड़ चुकी थी, तो अब जो है वो पांच पंचवर्षीय योजना बनना संभव नहीं था, तो योजना नहीं बन पा रही थी, तो काम तो चलाना था, देश का विकास तो करना था, तो क्या किया, जो एक एक वर्ष की योजना बनाई, ना कि 5 वर्ष की। तो इस एक एक वर्ष की योजना का जो समय था इसको कहा गया योजना अवकाश समय या प्लान हॉलिडे समय। तो ये जो था वो 1966 से लेकर और 1969 तक का समय जो था वो प्लान हॉलिडे के नाम से भी जाना जाता है। 1966 से 67 और 67 से 68 और 68 से 69, 3 वर्ष की जो है वो एक वर्षीय योजना बनाई गई। तो इसके अंदर जो मोस्ट था, तो इन तीनों ही वर्षों के अंदर जो कृषि पर जोर दिया गया। 1966-67 के अंदर हरित क्रांति जो है उसका आगाज भारत के अंदर हुआ, क्योंकि कृषि क्षेत्र पर इसमें जोर दिया जा रहा था तो हरित क्रांति की गई। तो ये क्वेश्चन मोस्ट बनता है कि हरित क्रांति किस पंचवर्षीय योजना में हुई, हरित क्रांति किस पंचवर्षीय योजना में हुई? तो ये किसी भी पंचवर्षीय योजना के अंदर नहीं हुई, ये एक वर्षीय योजना के अंदर जो हुई। तो हरित क्रांति जो है एक वर्षीय योजना 1966-67 के अंदर हुई। और इसके जनक अगर बात करें विश्व में तो नॉर्मन बोरलॉग मेक्सिको के थे ये। और भारत में अगर बात करें इसके जनक की तो एम.एन. स्वामीनाथन जो थे भारत के अंदर हरित क्रांति के जनक थे। ये हो गई 3 पंचवर्षीय योजना और 3 जो है वो एक वर्षीय योजना। चलिए कुछ और पंचवर्षीय योजना के बारे में चर्चा करते हैं। चलिए दोस्तों कुछ और पंचवर्षीय योजना पर जल्दी जल्दी एक बार नजर डाल देते हैं कि इनके अंदर क्या महत्वपूर्ण डाटा हो सकता है। तो देखिए जो अब तक हमने 3 पंचवर्षीय योजना और 3 ही एक वर्षीय योजना के बारे में अध्ययन कर लिया। चौथी पंचवर्षीय योजना हुई 1 अप्रैल 1969 को शुरू हुई और 31 मार्च 1974 तक ये चली। इसका जो मॉडल था वो अशोक रुद्र और MS मान के खुला प्रतिमान मॉडल पर यह आधारित थी। और इसके जो अंदर जो महत्वपूर्ण बातें थी कि स्थिरता के साथ आर्थिक विकास करना इसका मुख्य उद्देश्य था। 19 जुलाई 1969 को बैंकों का एकीकरण कर दिया गया, 14 बैंकों का एकीकरण कर दिया गया। तो ये प्रश्न जो है मोस्ट साबित हो सकता है कि बैंकों का एकीकरण जो है वो कब किया गया, तो 19 जुलाई 1969 को जो है वो 14 बैंकों का एकीकरण कर दिया गया। इसके अलावा 1970 में श्वेत क्रांति हुई जिसके जो जनक थे वो वर्गीस कुरियन थे। और 1974 में भूमिगत परमाणु परीक्षण किया गया और इसी के साथ इसमें परिवार नियोजन कार्यक्रम भी चलाया गया। तो इसके अंदर भी दो मोस्ट बातें यह हो गई कि एक तो 14 बैंकों का राष्ट्रीय एकीकरण कब किया गया? तो चौथी पंचवर्षीय योजना के अंदर किया गया। और परिवार नियोजन कार्यक्रम हो गया। और 1974 में भूमिगत परमाणु परीक्षण जो किया गया वो भी एक मोस्ट बात है। और इसके अंदर जो लक्ष्य रखा गया था वो 5.7% का रखा गया था, लेकिन जो आर्थिक विकास प्राप्त हुई वो 3.4% ही हमें प्राप्त हुआ। चलिए नेक्स्ट योजना के बारे में चर्चा कर लेते हैं। पांचवी पंचवर्षीय योजना है, यह 1 अप्रैल 1974 से 31 मार्च 1979 तक जो है वो रही। इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो गरीबी उन्मूलन के साथ आत्मनिर्भरता प्राप्त करना, और इसका जो मॉडल था वो डीपी धर मॉडल था। इसके अंदर 1974 में एमएनपी की शुरुआत की गई, न्यूनतम आवश्यकता प्रोग्राम, और 2 अक्टूबर 1975 को क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की शुरुआत की गई। तो ये मोस्ट क्वेश्चन होता है कि क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के अंदर की गई? तो पांचवी पंचवर्षीय योजना के अंदर जो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना की गई। एक वर्ष पूर्व ही इसको जो समाप्त करना पड़ा क्योंकि जनता सरकार ने इसको एक वर्ष पूर्व ही समाप्त कर दिया। आयात निर्यात पर जोर दिया गया। 1977-78 में खाद्य के बदले अनाज कार्यक्रम चलाया गया। इंदिरा गांधी ने गरीबी हटाओ का नारा दिया। विकास दर रखी गई 4.4 और प्राप्त हुई 4.9। देखिए एक वर्ष पहले ही समाप्त कर देने के बाद भी जो है विकास दर जो है लक्ष्य से ज्यादा प्राप्त हुई। और इसके साथ ही इसमें अंत्योदय योजना भी शुरू की गई थी। और अब देखिए जो है ये योजना जो एक वर्ष पहले समाप्त हो गई थी, निर्धारित समय से पहले समाप्त होने के कारण जो है वो एक रोलिंग प्लान आया जो कि अन्नव्रत योजना भी कहलाता है 1978 से 80 के मध्य। और छठी पंचवर्षीय योजना अपनी 1 अप्रैल 1980 के अंदर, 1 अप्रैल 1980 से लेकर 31 मार्च 1985 के अंदर छठी पंचवर्षीय योजना चली, जिसका मॉडल था आगत निर्गत मॉडल और उद्देश्य था गरीबी निवारण और रोजगार का सृजन करना। इसके अंदर 6 बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया। 15 अप्रैल 1980 को 6 बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया। और ये इसके अंदर मोस्ट बनता है नाबार्ड की स्थापना। 12 जुलाई 1982 को नाबार्ड की स्थापना की गई और जो लक्ष्य था वो था 5.2 का और प्राप्त हुआ 5.4%। सातवीं पंचवर्षीय योजना है 1 अप्रैल 1985 से शुरू हुई और 31 मार्च 1990 तक ये चली। उद्देश्य था आधुनिकीकरण, आत्मनिर्भरता और सामाजिक न्याय। 1986 के अंदर स्पीड पोस्ट की स्थापना की गई और 1988 के अंदर सेबी की स्थापना की गई। तो ये एक मोस्ट क्वेश्चन बनता है कि सेबी की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के अंदर की गई? सातवीं पंचवर्षीय योजना के अंदर की गई थी। और विकास दर का जो लक्ष्य था वो 5.0 था और प्राप्त हुई 5.6%।
इसके बाद देखिए योजना विहीन काल आया, जो कि काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसी योजना विहीन काल में डॉक्टर मनमोहन सिंह ने जो है आर्थिक सुधारों को महत्वपूर्ण कार्य किया और इसलिए उन्हें जो है आर्थिक सुधारों का जनक भी किसे कहा जाता है, डॉक्टर मनमोहन सिंह को कहा जाता है, पूर्व प्रधानमंत्री को। 1990 से 92 के अंदर योजना विहीन काल था, कोई भी योजना नहीं बनाई गई थी और इस टाइम जो मुख्य कार्य किया गया था उदारीकरण, वैश्वीकरण और निजीकरण का कार्य किया गया। आठवीं पंचवर्षीय योजना जो है वो 1 अप्रैल 1992 से शुरू हुई और 31 मार्च 1997 तक चली। मानव संसाधन विकास और इसका मूल उद्देश्य था मानव संसाधन का विकास करना, और जो मॉडल था वो था जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल। और सर्वाधिक सफल योजना रही है और इसका जो लक्ष्य था वो 5.6 था, लेकिन 6.78% प्राप्त हुआ, यानी 1% से भी ज्यादा ये अपने लक्ष्य से, निर्धारित लक्ष्य से ज्यादा इसने जो है वो आंकड़े प्राप्त किए। तो ये जो है सर्वाधिक सफल योजना रही। तो ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि सर्वाधिक सफल योजना कौन सी रही, तो आठवीं पंचवर्षीय योजना जो थी वो सर्वाधिक सफल रही और सर्वाधिक असफल योजना रही तीसरी पंचवर्षीय योजना। नौवीं पंचवर्षीय योजना 1 अप्रैल 1997 से 31 मार्च 2002 तक। मॉडल आगत निर्गत मॉडल, उद्देश्य सामाजिक न्याय समानता के साथ आर्थिक समृद्धि, कृषि एवं ग्रामीण विकास पर जोर दिया गया और लक्ष्य था 6.5 का और प्राप्त हुआ 5.7, यानी इसमें कम प्राप्त हुआ। तो इसके अंदर इसके अलावा इसके अंदर कुछ और महत्वपूर्ण बात है नहीं। 10वीं पंचवर्षीय योजना 1 अप्रैल 2002 से 31 मार्च 2007 तक, लक्ष्य था 7.9% का, प्राप्त हुआ 7.6%, सर्वाधिक लक्ष्य प्राप्ति की इसने, यानी इतना लक्ष्य 7.9 किसी के अंदर रखा नहीं गया। तो पीछे की योजनाओं के से इसकी तुलना करें तो सर्वाधिक लक्ष्य इसी योजना का था और उसने इसने लगभग लगभग प्राप्त कर लिया। और इसके अंदर जो विशेष ध्यान दिया गया वो राज्यवार विकास पर जोर दिया गया। तो ये हो गई अपनी 10 पंचवर्षीय योजना। अब 11वीं पंचवर्षीय योजना और 12वीं पंचवर्षीय योजना, इनके बारे में हम जो विस्तार से चर्चा करेंगे अगले वीडियो के अंदर। और इनमें से जो मोस्ट मोस्ट है मैंने बता दी है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अब तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और अगले वीडियो के अंदर हम 11वीं और 12वीं पंचवर्षीय योजना के अंदर विस्तार से चर्चा करेंगे। धन्यवाद।